हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल Fable Fact पे। आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑन कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। Hello everyone, welcome back to our channel. और आज का हमारा चैप्टर है who dares to cut trees और ये हमारा चैप्टर का पार्ट टू है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके पार्ट वन को पहले देख ले, साथ ही मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा चैप्टर। और लास्ट हमने देखा था कि लगभग 363 बिश्नोई ने अपने लाइफ को सेक्रीफाइस कर दिया था हर पेड़ को बचाने के लिए। नेक्स्ट है for every hacked tree a Bishnoi laid down his her life. हर एक पेड़ के लिए एक इंसान ने अपनी जान दे दी। The disturbing news reached the ruler of Jodhpur state and he immediately stopped the massacres. और ये डिस्टर्बिंग न्यूज़ कि किस तरह से पेड़ों के साथ लोगों को भी काटा जा रहा है, ये न्यूज़ जोधपुर के राजा तक चली जाती है और वो जल्दी से इस मैसेकर को, इस खूनी काम को रुकवा देते हैं। By now the entire Bishnoi community was up in arms. और ये खबर बाकी बिश्नोई गांवों और विलेजेस में भी पहुंच जाते हैं। सारे लोग कम्युनिटी जमा हो जाते हैं और अपने हाथों में हथियार उठा लेते हैं। They met the Maharaja and told him that since they were not allowed to pursue their faith and religion, they would rather leave the state. और वो महाराजा से मिलते और कहते हैं कि अगर आप हमारे फेथ और रिलीजन को नहीं मानते या फिर उन्हें नहीं बचा सकते तो आपको भी इस स्टेट में रहने का कोई अधिकार नहीं है, आपको यहाँ से चले जाना चाहिए। The Maharaja was quick to realize the seriousness of the situation. He apologized for the horrible mistake committed by his officer and issued a royal decree engraved on a copper plate prohibiting the cutting of trees in any Bishnoi village in Jodhpur state. तो महाराजा को बहुत ही जल्दी रियलाइज हो जाता है कि उनके जो जनरल थे, उनके जो लोग थे, उन्होंने बहुत ही गलत काम किया और साथ में उन्होंने माफ़ी मांगी उन लोगों से और कहा कि ये जो हॉरिबल मिस्टेक है इसे मैं ठीक करवाऊंगा। उन्होंने तुरंत एक रॉयल डिक्री दिया। डिक्री मतलब कि एक आ, सूचना दिलवाई जिससे सारे जोधपुर के जितने भी गांव हैं उस गांव में किसी भी गांव के पेड़ को या बिश्नोई गांव के पेड़ को या उनके जानवरों को नहीं मारा जाएगा या नहीं काटा जाएगा। इस तरह से पूरे जोधपुर स्टेट में ये बातें बता दी गई और कॉपर प्लेट में लिखवा के छपवा दी गई या फिर लगा दी गई। Hunting all of all animals was also prohibited. और सारे एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल को भी बचा लिया गया, इन्हें भी मारने से मना कर दिया गया। Who are the Bishnois? अब बिश्नोईज हैं कौन, ये आए कहाँ से? This is a sect that was founded in 1542 by Jameshwarji. ये जो सेक्ट है ये हिंदू धर्म का ही एक सेक्ट है बिश्नोई, जिसका फाउंडेशन रखा गया था 1542 में बाय जमनेश्वर जी से, पॉपुलरली नॉन एज जम्बोजी, और इनका एक प्यारा सा नाम था Jamboji. He formulated 29 principle for the protection of herbivorous and trees. इन्होंने 29 उनतीस अलग अलग प्रिंसिपल्स दिए थे जिससे हार्बीवोरस मतलब कि ऐसे जानवर जो पेड़ पौधे खाते हैं और साथ ही ट्रीज, इनको बचाने के लिए। That is how the community got its name Bishnoi. इस तरह से इस कम्युनिटी का नाम बिश्नोई पड़ा। For centuries the Bishnoi have remained the traditional protectors of Khejari trees and black bucks. और इसी तरह से सेंचुरीज मतलब कई सौ सालों से ये लोग लगातार खेजारी ट्री और ब्लैक बक्स को बचाते आ रहे हैं। The Khejari is a godsend tree for dry desert and remain green throughout green throughout the year. Its roots go as deep as 400 kilometer in search of water and increase the fertility of the soil. तो जो खेजारी ट्री है माना जाता है कि इसे ईश्वर ने उन्हें दिया था और ये डेजर्ट में एक तरह से गॉडसेंट ट्री ही कहा जा सकता है क्योंकि ये पूरे साल ग्रीन रहता है, कभी भी सूखता नहीं है। और इसके जो रूट्स है लगभग 400 किलोमीटर डीप तक जाते हैं पानी की तलाश में, जिससे ऊपर का जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल हो जाता है, वहाँ पे खेती बाड़ी की जा सकती है। The dry leaf of the tree excellent fodder for cattle. और इनके जो सूखे पत्ते होते हैं उन्हें कैटल्स, कैटल मीन्स बकरियां, गाय, बैल, भैंस, उन्हें खिलाने के काम आते हैं। Beside it provide much needed fuel wood to villagers who also eat its green pods as vegetables. इसके अलावा इसके जो सूखे टहनियाँ होती है, लकड़ियाँ होती है, उन्हें फ्यूल के तरह वो लोग विलेजर्स यूज करते हैं। साथ ही इनके जो ग्रीन पोर्ट्स होते हैं, ग्रीन पोर्ट्स मतलब जो इनके जो फल हैं या फिर उनके जो पत्ते हैं या टहनियाँ हैं, उनको खाने के तरह भी यूज किया जाता है। It yield edible gum and wood for the construction of house and making agriculture equipment. इसके साथ ही उसमें से एक एडिबल गम्स भी निकलता है, गम आ, निकलता है जिसे खाया जाता है। साथ ही इनकी लकड़ियों को हाउसेस बनाने के काम में और एग्रीकल्चर इक्विपमेंट बनाने के काम में लाया जाता है। यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि उन उन्हीं पेड़ों को काटा जाता है जो बहुत ज़्यादा पुराने हो चुके होते हैं या सूख गए होते हैं। ये कभी भी ग्रीन खेजारी ट्री को नहीं काटते, ना ही किसी को काटने का ऑर्डर देते हैं। No wonder it was Jamboji's favourite tree. इस तरह से ये जम्बोजी का बहुत ही फेवरेट ट्री बन गया था। Jamboji knew that the chinkara and black buck though herbivorous are not a threat to crops. अब यहाँ पे जम्बोजी ये भी जानते थे कि जो चिंकारा और जो ब्लैक बक है वो उनके फसलों को नुकसान नहीं पहुंचाता।
These antelopes avoid bajra, the Bishnoi's main crop, and its young shoot contain some toxic elements. और जम्बो जी जानते थे कि इनके जो बाजरा के खेत होते हैं, बाजरा एक तरह का जिस तरह हम लोग गेहूं यूज करते हैं, उनका आटा यूज करते हैं, तो बिश्नोई लोग का मेन क्रॉप वहाँ पे बाजरा है जिनसे वो रोटियां बनाते हैं। तो इन जानवरों मतलब कि चिंकारा, ब्लैक बक या फिर इस तरह के जो हार्बीवोरस जानवर हैं, एनिमल्स है, उनके बारे में जानते हैं कि ये उनके पेड़ को नहीं खाएंगे क्योंकि इनके जो कंटेंट सूट जो होता है, सूट मीन पहले रूट, उसके ऊपर जो सूट है, तना जो है, इसमें एक तरह का टॉक्सिक मतलब कि जहरीला पदार्थ होता है जिसकी वजह से ये उनको नहीं खाता है। Also bajra attain a height of three feet which obstruct the animals visibility. इसके साथ ही बाजरा का जो हाइट है लगभग तीन फीट तक होता है और इस वजह से क्या होता है, जो जानवर है उसके अंदर आराम से छिप सकते हैं बाकी जंगली जानवरों से। They prefer to keep away from its and stay in area where in approaching predator can be spotted easily. Predator means कि वो जानवर या वो लोग जो दूसरों का शिकार करके अपना भोजन उसे बनाते हैं। तो इन जंगली जानवरों से ब्लैक बक और चिंकारा को बचने में आसानी होती है। It is indeed amazing how Jamboji, without any formal education or scientific training, understood the importance of preserving the biodiversity. तो ये बहुत ही अमेजिंग है कि जम्बो जी ना ही ज़्यादा पढ़े लिखे थे, ना ही कोई साइंटिफिक ट्रेनिंग लिया था, फिर भी वो इतना कुछ जानते थे इन पेड़ों और जानवरों के बारे में। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है उनके लिए समझना और हमारे लिए भी कि किस तरह से हमारे बायोडाइवर्सिटी को बचाया जा सकता है। By Geeta Mehta. Thank you so much.
Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe our channel. If you like this video, please share with your family and friends. Also comment below your suggestion for betterment. Thank you so much for your support.